नमस्कार, जय हिंद। आप लोगों का स्वागत है इस चैनल पे आने के लिए। आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एम्फीबियन। लास्ट वीडियो में हमने देख लिया था एम्फीबियन के बारे में, थोड़े बहुत हमने डिस्कस करी थी, लेकिन आज के वीडियो में एम्फीबियन हम लोग डिटेल में समझेंगे, इनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक एंड जो भी है सभी चीज़ को अच्छे से देखेंगे। तो आप लोग हेडिंग डालिएगा एम्फीबियन, और आपको ये प्यारा सा छोटा सा हरा सा फ्रॉग दिख रहा होगा, तो इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं, इसीलिए ये आपको दिख रहा है, क्योंकि एम्फीबियन में 90% एनिमल स्पेसीज फ्रॉग की पाई जाती है। आप लोग हेडिंग डालें। चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, जिन्होंने लास्ट वीडियो, पिछली वीडियोस नहीं देखी है, जाके देखिए। इनका क्लासिफिकेशन, आपका CHORDATA, phylum CHORDATA का क्लासिफिकेशन, then vertebrata का क्लासिफिकेशन, सिफाइलोकोडेटा, यूरोकोडेटा, सारी चीज़ें पढ़ा रखी है। वहाँ से पढ़ के आइए, तभी ये वाली चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आएगी। ऐसे आपको समझ में आएगी लेकिन थोड़ी कम आएगी, इसलिए बोल रहा हूँ पुरानी वीडियो आपको देखनी है। और हाँ, ये जो नोट्स हैं आपको मेरे टेलीग्राम पे अवेलेबल है, वहाँ जाइए, टेलीग्राम पर सर्च करना है M A U P Maup zone, आ जाएगा। उसका डिस्क्रिप्शन मैं दे दूँगा आपको नीचे में, तो वहाँ से डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। तो चलिए हम लोग आप पढ़ते हैं एम्फीबियन के बारे में। तो नाम से ही इनका पता चल रहा है एम्फीबियन। इसके नाम को स्प्लिट करेंगे तो यहाँ पर देखिए एम्फी, एम्फी मतलब होता है दो। क्या होता है? एम्फी मतलब होता है दो। तो वैसे जानवर जिनकी दो जीवन होती है, दो जगह रह सकते हैं, वो आधा जीवन पानी में गुजार देते हैं वाटर्स में, और आधा जीवन वो लैंड पे रहते हैं। तो वैसे एनिमल जो एम्फी हैं और वो वाटर में भी रह सकते हैं और लैंड में भी रह सकते हैं, जैसे कि ये प्यारा सा मेरा फ्रॉग, ये दोनों जगह रहता है। कभी इसको ज़मीन पे भी आप देखेंगे, लैंड पे भी देख सकते हैं इसको, और ये इसको हम लोग पानी में भी तैरते देखते हैं। तो ये दोनों तरह का एनिमल है। तो बेस्ट एग्जाम्पल है एम्फीबियन का फ्रॉग, ठीक है। तो आई होप इसका जनरल मतलब हुआ, एम्फीबियन कहने का मतलब हुआ। चलिए इनके बारे में हम लोग कुछ अच्छे से देखते हैं। तो ये जो आप देख रहे होंगे पिक्चर, ये फ्रॉग का है और इनके लाइफ साइकिल का है। ये लाइफ, लाइफ साइकिल वाला वीडियो मैंने एक अलग से बनाई है, आप लोग सर्च करिएगा मेरे नाम Shivam sir, life cycle of frog by Shivam sir, तो आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ही हमको सिर्फ पढ़ना है किसके बारे में, एम्फीबियन के बारे में, ना कि फ्रॉग का लाइफ साइकिल पढ़ना है। फ्रॉग के बारे में डिटेल में नहीं पढ़ना है, तो यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। इस पिक्चर का, इस पिक्चर का हम लोगों को ज़रूरत पड़ेगा, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको लगाया है आपको कॉन्सेप्ट समझाने के लिए बस। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज की लेक्चर। आप एम्फीबियन हेडिंग में डाल देंगे।
इंट्रोडक्शन हम लोग बात करते हैं, थोड़ी सी बेसिक सी चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इंट्रोडक्शन में हम लोग इसको बात करते हैं। तो सबसे पहले एम्फीबियन का मीनिंग मैंने आपको समझा दिया। एम्फीबियन के कुछ एग्जाम्पल्स है जो आप देख सकते हैं। एग्जाम्पल्स है फ्रॉग्स हो गया, एम्फीबियन का एग्जाम्पल है, टोड्स, सैलामेंडर्स जितने भी हैं एम्फीबियन के एग्जाम्पल है। साथ ही साथ अब इनके फ़ोटो देखते चलो, सैलामेंडर कुछ इस तरह से दिखता है, लिम्बलेस वंस भी जो है इन्हीं के एग्जाम्पल है। तो इनके एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं, ये सारे के सारे एम्फीबियंस के एग्जाम्पल हैं, तो ये सारे एम्फीबियंस ही हैं, ठीक है। और एम्फीबियन जो है ऑल ओवर वर्ल्ड एम्फीबियन के टोटल छः हज़ार एक सौ चौरासी स्पीसीज पाई जाती है, जिनमें क्या होता है ना, छः हज़ार एक सौ चौरासी स्पीसीज ऑल ओवर वर्ल्ड इसकी पाई जाती है, जिनमें ज़्यादातर फ्रॉग की स्पीसीज होती है। नाइन्टी परसेंट ऑफ इतना का जो नाइन्टी परसेंट है आपको क्या मिलेगा, फ्रॉग पाया जाएगा। तो लगभग पचपन सौ के आसपास फ्रॉग ही है, और जो बच जाते हैं वो अदर्स हैं, टोड्स हैं, कुछ सैलामेंडर्स हैं, कुछ लिम्बलेस वंस है। नाइन्टी परसेंट इसना में फ्रॉग है सिर्फ। तो सोच सकते हैं फ्रॉग की विविधता, डाइवर्सिटी कितनी ज़्यादा होगी। तो फ्रॉग बहुत ही ज़्यादा है। आप लोग भले एक दो को देखे होंगे, लेकिन आप जब जंगल में जाएंगे फ्रॉग बहुत तरीके के मिलेगा, बहुत रंग बिरंगे फ्रॉग आप देखेंगे। तो फ्रॉग बहुत ज़्यादा है, इसकी स्पीसीज पाँच हज़ार से भी ज़्यादा है, ठीक है। तो ऑल ओवर वर्ल्ड इसके स्पीसीज छः हज़ार एक सौ चौरासी स्पीसीज है एम्फीबियंस। आज की बात कर रहा हूँ टुडे। और देखिए हम लोग बात करते हैं कुछ चीज़ों के बारे में जो आपको एग्जाम में डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में पूछ ली जाती है। गोलियथ फ्रॉग, ये जो फ्रॉग है ना, गोलियथ फ्रॉग, ये अफ्रीका, वेस्ट अफ्रीका में पाया जाएगा और इसकी जो लंबाई होती है तीन तीस सेंटीमीटर के आसपास होती है और ये साढ़े तीन किलो के आसपास, थ्री पॉइंट थ्री किलोग्राम का इसका वजन होता है, ठीक है। तो ये जो है दुनिया का लार्जेस्ट फ्रॉग है। और जब तक स्मॉलेस्ट की बात की जाए, ये तो लार्जेस्ट वाला हो गया। अब ये स्मॉलेस्ट की बात की जाए तो ये ब्राज़ील में पाया जाएगा और उसका नाम भी ब्राज़ीलियन ब्रैंकीसिफेलिड है, ठीक है। ब्राज़ीलियन ब्रैंकीसिफेलिड ट्री फ्रॉग है, ये पेड़ पर रहने वाला फ्रॉग है, पेड़ पे ज़्यादा पाया जाता है और इसका नाम है ब्राज़ीलियन ब्रैंकीसिफेलिड। ये दुनिया का सबसे छोटा फ्रॉग है, इसकी जो लंबाई है मात्र ओनली नाइन पॉइंट एट मिलीमीटर है, तो बहुत ही छोटा है। तो ये सारी चीज़ें खुदरा चीज़ें हैं, मतलब छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपके ऑब्जेक्टिव में आ सकती है। तो ये जनरल हमने देख लिया। फ्रॉग जो है, जैसे कि मैंने बोला ninety percent of six thousand one hundred and वो कितना था, वन हंड्रेड एट्टी फोर स्पीसीज में से नाइन्टी परसेंट सिर्फ फ्रॉग ही हैं, लगभग पचपन सौ के आसपास सिर्फ फ्रॉग ही हैं। तो फ्रॉग्स जो हैं और टोड्स जो हैं बहुत ही बड़ी डाइवर्सिटी दिखाते हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है।
तो एम्फीबियंस में ज़्यादातर इन्हीं लोग का तादाद है और इन्हीं लोग के बारे में हम लोग समझेंगे। जब मैं भी, जब भी मैं एम्फीबियंस बोलूँ तो आप लोग फ्रॉग का पिक्चर आपके दिमाग में बनना चाहिए, क्योंकि हम लोग इवेंचुअली उसी के बारे में पढ़ ही रहे हैं, तो आपको वो एग्जाम्पल आपके आप दिमाग में रहना चाहिए और आप चीज़ें आसानी से समझ पाएंगे इससे, ठीक है। तो फ्रॉग के एंड टोड्स के बहुत ही ज़्यादा ग्रेट डाइवर्सिटी है, बहुत ही ज़्यादा स्पीसीज है, बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ज़्यादातर ये ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है। आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा tropic of Cancer and tropic of Capricorn, तो वो जो रीजन होता है वहाँ पे ये ज़्यादा देखा जाता है। अब tropic of Capricorn and tropic of Cancer के बीच में कौन-कौन सा देश आता है, अब ये आपका होमवर्क है, आप लोग जाना, ज्योग्राफी के स्टूडेंट है तो वो समझ पा रहे होंगे इस टॉपिक को, ठीक है। तो देखिए frogs and toads show great diversity in tropical region, while जो सैलामेंडर्स होते हैं, सैलामेंडर्स भी एक तरह का एम्फीबियन है, वो जो होता है ज़्यादातर कहाँ पाया जाएगा, वो इनहेबिट इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, ये ज़्यादातर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पाया जाएगा। जैसे कि हम लोग का इंडियन जो है, इंडिया है, वो भी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है, तो ये सैलामेंडर ज़्यादातर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पाया जाता है और कूल कंडीशन में पाया जाता है। लेकिन ये जो फ्रॉग एंड टोड्स है ये वार्म कंडीशन में पाया जाएगा। ट्रॉपिकल रीजन जो होता है वार्म एंड मॉइस्ट कंडीशन होता है, ठीक है, वहाँ पे ये फ्रॉग एंड टोड्स पाए जाएंगे। लेकिन सैलामेंडर्स जो है inhabit in northern hemisphere in cool, ये ठंडा में रहता है और मॉइस्ट फॉरेस्ट में ये पाया जाता है सैलामेंडर्स, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक और एग्जाम्पल है जो बहुत ही ब-, बढ़िया एग्जाम्पल है, और इन्हीं का एग्जाम्पल है, एम्फीबियन का ही एग्जाम्पल है, जिसको हम बोलते हैं कैल्शियंस, ठीक है। कैल्शियंस जो है वो कहाँ पाया जाता है, are found throughout the tropical, ये भी ट्रॉपिकल रीजन में ही पाया जाएगा फ्रॉग एंड टोड्स की तरह, एक्सेप्ट मडागास्कर, ये मेडागास्कर में नहीं पाया जाता है, एक्सेप्शन है, ठीक है, एक्सेप्ट मडागास्कर, बाकी सारे जगहों में पाया जाएगा। मेडागास्कर, अब अफ्रीका के आप जब नीचे देखेंगे तो इधर पे मेडागास्कर एक द्वीप होगा, आइलैंड होगा, वहाँ पे ये नहीं पाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें जनरल चीज़ें थी, ठीक है। अभी हम इनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक पे भी बात करेंगे और इनका, इनके अंदर एक चीज़ पाई जाती है जिन पे मैं बात कर देना चाहता हूँ, ठीक है। इनके अंदर एक बहुत ही कॉमन चीज़ है, क्योंकि जनरल कैरेक्टरिस्टिक में भी आपको वही पढ़ना है, तो यहाँ पर मैं डिस्कस कर दूँ तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। देखिए अब इस पिक्चर के माध्यम से समझिए, इसका पिक्चर जो है ये फ्रॉग का पिक्चर है, ठीक है, ये किसका पिक्चर है, फ्रॉग का। तो इस पिक्चर में यहाँ पर फ्रॉग के लाइफ साइकिल को दिखाया गया है। इस पिक्चर में बस यही स-, मैं बताना चाहता हूँ, आपको दिखाना चाहता हूँ कि देखिए कैसे इन लोग बदल जाते हैं, इनमें क्या-क्या परिवर्तन आती है, क्या-क्या चेंजेस आती है।
तो सबसे पहले देखिए, ये जो फीमेल है ना, ये अपना अंडा रिलीज करती है। मेल का इसमें कोई रोल नहीं होता है, सारा का सारा काम फीमेल का होता है। तो फीमेल अपना अंडा रिलीज करती है पेड़ की पत्ती पे, कहीं मॉइस्ट जगह पे। तो वो क्या होता है, वो फिर मिल करके एम्ब्रॉयो बनता है, एम्ब्रॉयो से वो टेडपोल फिर बनता है। तो ये टेडपोल बना और यहाँ से ये जो पत्ता पर था, ये जब टेडपोल बन जाता है तो वे झड़ने लगता है, वो पत्थर पत्ता से फिर वो पानी में गिर जाता है बेचारा टेडपोल, और उसका फिर ग्रोथ स्टार्ट होता है। देखिए, tadpoles clinging to the water plant, ये वाटर प्लांट पे इसका ये जो मदर है ना, वहाँ पे ये अपना अंडा दे देती है, एम्ब्रायो बनता है। फिर इसी तरह से इनका जो डेवलपमेंट है बस उस पर ध्यान देना है, इनके लाइफ साइकिल आपको नहीं पढ़ना है। अब डेवलपमेंट देखिए, पहले इस तरह से रहेगा, फिर ये इस तरह से आएगा, इसके आँख वगैरह बनने लगेगी इस तरह से, ये फिर एक्सटर्नल गिल्स इसके अंदर आ जाएंगे जो कि इनको ब्रीदिंग, सांस लेने में मदद करती है। फिर अगला स्टेप में देखिए, इसके टेल्स वगैरह थोड़े दिखने लग जाएंगे, बड़े होने लग जाएंगे। पहले इतना था, अभी इतना हो गया। तो इस तरह से होता है, tails keep on growing. Then उसके बाद इसके दो हिंड लेग्स मिल जाएंगे। ये दोनों जो लेग होता है, सबसे पहले ये हिंड लेग ही आता है, ठीक है। तो दो लेग बन जाता है, साथ ही साथ इसका पूंछ भी थोड़ा विकसित होता है, ठीक है। उसके बाद इसका डेवलपमेंट होके इस तरह से बनता है, leaves from food stored in tail. ये लेग फिर इस तरह से आगे बढ़ते हैं और इसकी आँख वगैरह सारी चीज़ें अच्छी बन जाती है, पूरा डेवलप हो जाता है, टेडपोल पूरा डेवलप होगा। फिर इसका ये फ्रंट लेग आता है, उसके बाद इसका फ्रंट लेग जो है डेवलप हो जाता है। सबसे पहले हिंड लेग डेवलप हुआ, उसके बाद फ्रंट लेग इसका डेवलप होता है, ठीक है। तो जैसे जैसे ये बढ़ते जाएगा ना, तो इसका पूंछ है जो ये गायब होते जाता है, छोटा होते जाता है। अभी यहाँ पर देखो इसका पूंछ बहुत ही कम बचा है, मतलब ना के बराबर। तो यंग ये बन चुका है, अभी ये नौजवान छात्र हो चुका है। तो ये नौजवान मतलब ये अभी यंग हो चुका है। और ये यंग फ्रॉग्स के बाद ये एडल्ट फ्रॉग आता है, और एडल्ट फ्रॉग जो है इस तरह से दिखते हैं। आप इसी फ्रॉग को आप देखे होंगे, ये सभी फ्रॉग को आप बहुत कम देखे होंगे, बहुत ही कम, क्योंकि ये, ये जहाँ पर एक्वेटिक इन्वायरमेंट होता है वहीं पे ये सारी प्रोसेस ये हो पाती है। तो ये फ्रॉग फिर लास्ट में जाके बनता है। और इस फ्रॉग को देखो और इसको देखो, ये दोनों को कंपैरिजन करो, क्या बदलाव आए। इसी बदलाव को, कंपैरिजन को हम लोग क्या पढ़ते हैं, इसी बदलाव को यहाँ से जो चीज़ें शुरू हुई यहाँ पर आके ख़त्म हुई, इन बीच में कि क्या बदला, क्या आया, क्या गया, इनका पूछ गया। तो इसी प्रोसेस को हम लोग मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। और मेटामॉर्फोसिस फ्रॉग में, एम्फीबियन में कॉमन चीज़ है, ये बहुत ही यूनिक चीज़ है। सिर्फ एम्फीबियन जैसे एनिमल्स में ही ज़्यादातर देखा जाता है मेटामॉर्फोसिस का प्रोसेस।
तो मेटामॉर्फोसिस क्या हुआ आपने समझा? एक टेडपोल जो था, ये ये टेडपोल, ठीक है, ये टेडपोल का कैसे ग्रोथ हुआ, टेल पहले बड़ा हुआ, ऐसे बड़ा, फिर दो हिंड लेग बना, फिर इस तरह से चीज़ें बनने लगी, आँख वगैरह डेवलप हुआ, आईलिड्स आया, उसके बाद देखिए टेल्स इनके जो थे थोड़े थोड़े बढ़े, फिर उसके बाद घटने लगे, एक बार आया ख़त्म हो गया यहाँ पे। तो इस तरह से चीज़ें एडल्ट फ्रॉग में टेल्स ख़त्म हो जाती है। वही सारी प्रोसेस को कैसे एक टेडपोल फ्रॉग बनता है और क्या-क्या चेंजेस आती है, उसी प्रोसेस को मेटामॉर्फोसिस हम लोग कहते हैं। अब देखते हैं क्या-क्या इनमें बदलाव आती है। इन दौरान जब मेटामॉर्फोसिस का प्रोसेस होता है तो इनमें क्या-क्या चीज़ें बदलती है। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। The most obvious part of amphibians are the most obvious part, ये मतलब हर एम्फीबियन में देखने को मिलेगा मेटामॉर्फोसिस का प्रोसेस। वही सारी चीज़ें जो बदलाव हुआ टेडपोल से एडल्ट बनने में, जो चीज़ें बदली ना, सारे प्रोसेस बदलने के प्रोसेस को ही मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। तो क्या-क्या बदलता है? सबसे पहले तो टेडपोल में कोई लेग्स नहीं था, एक भी पैर नहीं था। देख लो टेडपोल में एक भी पैर है क्या? नहीं है ना। लेकिन जैसे ही ये एडल्ट में बदल गया तो इसके चार पैर हो गए, एक ये, एक ये, एक ये, ये। तो सबसे पहला चेंजेस तो यही देखने को मिलता है मेटामॉर्फोसिस होने के बाद कि इनके चार लेग आ जाते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ होगा is the formation of four legs, और ये फोर लेग्स का जो काम होता है बॉडी को सपोर्ट करना होता है। क्यों? फ्रॉग था, अभी वो बड़ा हो गया है, अभी जो बड़ा हो गया है तो ये एम्फीबियंस है, एम्फीबियंस है तो ये वाटर में रहता था, लेकिन जब ये एडल्ट होता है ना तो ये फिर कहाँ पे जंप करता है, ये चल जाता है लैंड पे आना शुरू कर देता है। और लैंड पे आने के लिए इसके पास फोर लेग्स बन जाते हैं, तो इनको बैलेंस करते हैं और ये टेरेस्ट्रियल रीजन में भी रह पाता है। ठीक है, तो मेटामॉर्फोसिस अगर नहीं होगा टेडपोल में और वो एडल्ट में नहीं बदलेगा और ये सारे चेंजेस नहीं आएगी तो वो बेचारा सिर्फ पानी में ही रहेगा, टेरेस्ट्रियल रीजन के लिए नहीं बना है। तो मेटामॉर्फोसिस सभी एम्फीबियंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है। तो देखिए क्या क्या बदलाव आया। सबसे पहले चार लेग बने, टेडपोल में ऐसा नहीं था। ठीक है, टेडपोल फ्रॉग के बच्चों को ही बोलते हैं। तो टेडपोल में प-, ऐसा नहीं था, उनके चार पैर नहीं थे, एक भी नहीं थे। और ये जो चार पैर बनते हैं वो सपोर्ट करते हैं बॉडी को, अ, लैंड पे रहने के लिए। ठीक है, उसके बाद इनके और भी चेंजेस आते हैं, सेवरल चेंजेस देखे जाते हैं, जिसमें से इनका जो गिल्स होता है ना, गिल्स वो बदल जाता है और बोले तो रिप्लेस हो जाता है। और वो गिल्स फर्दर जैसे जैसे ये अडल्ट फॉर्म में आएंगे, जैसे ये टेडपोल फॉर्म में था, ठीक है, या लार्वी फॉर्म में था, तो इनके पास गिल्स थी, लेकिन जब, जब ही एडल्ट बन जाएगा तो इनके पास लंग्स आ जाएगा। अब ये सांस ले सकते हैं लंग्स से, ठीक है। ये एक और चेंजेस देखी जाती है, gills are replaced by lungs and the skin develops gland to avoid dehydration. और जैसे ही ये लार्वा फॉर्म में थे, ठीक है, लार्वा फॉर्म में तो इनके पास स्किन के पास ऐसी कोई ग्लैंड नहीं थी, और ये ज़्यादातर जो लार्वा फॉर्म होगा वो पानी में ही रहेगा। ये जो लार्वा फॉर्म था ये ज़्यादातर आपको पानी में ही दिखेगा, ठीक है, ये लार्वा फॉर्म। तो इसके पास गिल्स थी, ठीक है, जो सांस लेने के लिए, इनके लंग्स की कोई ज़रूरत नहीं है, पानी में लंग्स की क्या ज़रूरत है यार, तो ये गिल से सांस लिया करते थे। लेकिन जैसे ही ये एडल्ट होते हैं तो ये ज़मीन वगैरह पे आने लगते हैं और ये पानी से बाहर निकलते हैं, लैंड पे आते हैं तो पानी से तो बाहर आ गए, अब इनको डिहाइड्रेशन का प्रॉब्लम आएगा, पानी की कमी खलेगी। तो पानी की कमी खलने के लिए ना इनके जो स्किन्स हैं, इनके स्किन्स पे एक स्पेशल ग्लैंड आ जाते हैं, उसी के कारण इनके बॉडी में पानी की कमी महसूस नहीं होती है और डिहाइड्रेशन का प्रॉब्लम सोल्व हो जाता है, इनको डिहाइड्रेशन फील नहीं होता है। तो वो स्किन पे एक स्पेशल ग्लैंड भी आ जाता है मेटामॉर्फोसिस होने के बाद। The skin develops glands to avoid dehydration on the land, ठीक है। उसके बाद इनका आइस जो है आप देख लीजिए, इनका आइस कितना ज़्यादा बदल जाता है, आप देख ही सकते हैं, आपको मैंने पिक्चर में दिखाया। पहले जो टेडपोल था उसका आई बहुत ही, मतलब आई था ही ना, लेकिन धीरे धीरे उसका आई बनने लगता है, फिर आई बड़ा होता है, फिर आई के पीछे आईलिड भी बन जाता है। तो देखिए यहाँ पर वही लिखा है, the eyes develops eyelids and adapt terrestrial vision. इनका आई डेवलप करता है और आई जैसे ही वो टेडपोल होते हैं तो वो बाहरी की दुनिया नहीं देख पाते हैं, लेकिन जैसे ही वो बड़ा होते जाता है, एडल्ट होता है, तो जो फ्रॉग बनता है ना, एडल्ट फ्रॉग, वो बाहर की दुनिया, टेरेस्ट्रियल दुनिया, लैंड को देख पाता है, तो उनका विजन ऐसा बन जाता है, ठीक है। टेडपोल में ये क्षमता नहीं होती है कि वो बाहर की दुनिया, लैंड को देख पाए, तो उनका आई में भी डेवलपमेंट होता है। और इनके पास एक एयर ड्रम का निर्माण हो जाता है, जिससे ये टर्टर टर्टर जो मेढक आमतौर पे करती है, ईयर ड्रम, अपना आवाज़ निकाल सकती है, कम्युनिकेशन कर सकती है और डेवलप टू ट्रांसमिट वाइब्रेशन, ये अपना वाइब्रेशन ट्रांसमिट कर सकती है एयर से, अपनी गर्लफ्रेंड को बुला सकती है। और सबसे बड़ा चीज़ इनका जो, जैसे ही वो टेडपोल थे तो उनके पास पूंछ थी, लेकिन जैसे बड़े होंगे थोड़ा बड़ा पूंछ हुआ, फिर थोड़ा और डेवलपमेंट हुआ, थोड़ा बड़ा पूंछ हुआ, लेकिन डेवलपमेंट जैसे जैसे बढ़ते गया उनका लास्ट में जब एडल्ट फ्रॉग बनता है तो उनका पूंछ डिसअपियर हो जाता है, जैसे कि मैंने आपको भी दिखाया था यहाँ पे पिक्चर में, आप देख भी पा रहे होंगे, क्लियर हो गया होगा आपको। ये भी बहुत बड़ा चेंजेस होता है। टेडपोल में पूंछेस हैं, ये जो छोटा छोटा टेडपोल दिख रहा है उनमें पूंछेस देखिए टेल्स हैं, ठीक है, लेकिन जैसे ही ये एडल्ट में आ गया बेचारा, जैसे ही ये एडल्ट में आ गया तो इनके पास कोई पूंछ नहीं है, नहीं है ना। तो ये भी बहुत ही बड़ा चेंजेस देखने को मिलता है इनके अंदर। तो ये मेटामॉर्फोसिस वाला प्रोसेस आप लोग लिख लीजिएगा कॉपी में, आपको शॉर्ट नोट्स आ जाते हैं एग्जाम में लिखने के लिए, ठीक है। और सारी चीज़ें हम लोग समझते हैं इसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक क्या क्या है और सारी चीज़ें जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है। वही वाली चीज़ लिखी गई है। एम इसका एग्जाम्पल हो गया फ्रॉग, टोड्स, सैलामेंडर, सभी में ये मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है। और यहाँ पर वही लिखा गया है metamorphosis of water breathing tadpoles and air breathing adults. तो ये बोला गया है ये जो जब ये बच्चा होता है टेडपोल्स की स्थिति में होता है तो ये वाटर में ब्रीदिंग करता है थ्रू द गिल्स। जैसे ही ये टेडपोल बड़ा हो जाता है, एडल्ट हो जाता है, तो वो एयर में ब्रीदिंग करता है थ्रू द लंग्स, ठीक है। यही हुआ मेटामॉर्फोसिस का सारा प्रोसेस। आई होप समझ में आ गया होगा। एक चीज़ यहाँ पर देखी गई है, ये लोग रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं, रिप्रोडक्शन कैसे करते हैं। तो मैंने आपको बताया कि ये लोग रिप्रोडक्शन एक्सटर्नली करते हैं, इंटरनली नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो जितने भी फ्रॉग्स होंगे वो एक्सटर्नली करेंगे अपना रिप्रोडक्शन, ठीक है। ये अपना अंडा जो, सॉरी, ये अपना जो एग है वो अपना बाहर निकाल देते हैं। तो बाहर हो रहा है ना, बाहर एम्ब्रॉय बन रहा है, बाहर बच्चा का निर्माण हो रहा है, तो जितनी भी प्रोसेस बाहर हो रही है मतलब एक्सटर्नली हो रही है, तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा। अगर इसके पेट के अंदर, इसके बॉडी के अंदर ये सारी चीज़ें, ये प्रोसेस एम्ब्रॉय बनना होता, टेडपोल बनना होता तो बोलते हैं इंटरनल, लेकिन बाहर हो रहा है तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है। तो for the purpose of reproduction most amphibians dependent on fresh water. और हाँ, ये ज़्यादातर फ्रेश वाटर में ही रिप्रोडक्शन करती है, क्योंकि अगर साल्टी वाटर में करेगी, ओशियंस वगैरह में करेगी, पहली बात तो वहाँ पे ये आएगी नहीं, पाई नहीं जाएगी। अगर वहाँ पे करेगी तो इनके टेडपोल को नुकसान होगा और टेडपोल मर भी सकता है। तो ये फ्रेश वाटर ढूंढती है, फ्रेश वाटर जैसे कि रिवर्स वगैरह, पानी जो फ्रेश होता है, वाटर रुका हुआ नहीं होता, हमेशा बहते रहता है, तो वैसे वाटर्स को फ्रेश वाटर कहते हैं। और कुछ जो है ब्रैकिश वाटर में भी अपना फर्टिलाइजेशन रिप्रोडक्शन कर लेती है। तो इनके लिए रिक्वायरमेंट सबसे मोस्ट है कि फ्रेश वाटर होना चाहिए, तभी ये लोग रिप्रोडक्शन करते हैं फ्रॉग्स वगैरह, ठीक है। No true salt water amphibians, ये सारे सॉल्ट वाटर से हेट करते हैं, okay. No true salt water amphibians ये लोग होते हैं। तो ये रहा जनरल इंट्रोडक्शन, ठीक है। अब आते हैं इनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक पे, और जनरल कैरेक्टरिस्टिक भी वही सारी चीज़ें हैं जो मैंने बता दी ऑलरेडी। जैसे कि देखिए, they are cold blooded animals. ये जितने भी एनिमल्स एम्फीबियंस पाए जाएंगे वो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होंगे, क्योंकि ये आप भी जानते हैं पानी में रहने वाले ज़्यादातर एनिमल्स कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स ही होता है। जैसे कि फिश के बारे में पिछली वीडियो में पढ़ा, वो सारे के सारे कोल्ड ब्लडेड थे, ठीक है। तो ये फ्रॉग भी पानी में रहता है तो ये भी cold blooded, cold blooded animals ही है।
और कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो कि अपने बॉडी का टेम्परेचर वो मेंटेन कर सकते हैं, खुद से चेंज कर सकते हैं। इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट का इफेक्ट पड़ता है उनके बॉडी पे। जैसे कि बाहर ठंडा है तो उनका बॉडी का टेम्परेचर उसके अनुसार अडेप्ट कर लेता है, जिससे फ्रॉग वगैरह को ठंडा नहीं लगता है। तो वो क्या करते हैं ना, बॉडी का टेम्परेचर वो लोग चेंज कर सकते हैं जितने भी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। लेकिन वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, फॉर एग्जांपल हम लोग या फिर कोई बर्ड्स वगैरह, तो वो सारी जो चीज़ें हैं अपनी बॉडी का टेम्परेचर क्या इंसान चेंज कर सकता है? क्या आप अपनी बॉडी का टेम्परेचर चेंज कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। आपको ठंडा में भी आपका बॉडी का टेम्परेचर उतना ही रहेगा, गर्मी में भी आपका बॉडी का टेम्परेचर उतना ही रहेगा। तो वार्म ब्लडेड एनिमल्स अपने बॉडी का टेम्परेचर चेंज नहीं करते हैं, लेकिन कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स कर लेते हैं इजली। तो ये फ्रॉग, एम्फीबियन जितने भी आते हैं वो सभी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। तो एक फैक्ट है, इस फैक्ट को ध्यान से देखेंगे। They are first cold-blooded vertebrates from evolutionary point of view which came on the land. Uh, class Amphibia includes 6000 species. इस लाइन का मतलब है एम्फीबियंस वह जानवर हैं, ठीक है, वह जानवर हैं और ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं। कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स बहुत सारे हैं यार, जितनी भी फिशेस हैं सारे कोल्ड ब्लडेड पाई जाती है। तो कहने का मतलब है एम्फीबियंस वह जानवर हैं जो कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स है और वो पहली बार धरती पर आए और धरती पे उन्होंने सरवाइव भी करा। क्या मछली को अगर आप धरती पे लाएंगे, क्योंकि वो भी तो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स है ना, क्या उसको हम लोग धरती पे लाएंगे तो वो जिंदा रह पाएगी मछली? बिल्कुल नहीं, लैंड पे वो नहीं रह सकती है। कहानी तो आपने सुना होगा बचपन में, बहुत हाथ लगाओगे तो डर जाएगी, बाहर निकालोगे तो मर जाएगी। तो मछली भी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होती है लेकिन वो नहीं रह सकती है। लेकिन एम्फीबियंस में तो मैंने बताया इनके दो लक्षण होते हैं, वाटर में भी पाए जाएंगे और लैंड पे भी पाए जाएंगे। तो एम्फीबियंस वो पहले जानवर हैं, वो पहले फर्स्ट कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं जो कि कहाँ पे, लैंड पे सर्वाइव कर सकते हैं। ये एक वाला पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। They are the first cold blooded animals या फिर वर्टिब्रेट्स, जो भी बोल लो, जो कि लैंड पे सर्वाइव कर सकते हैं। और ये इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग जब हमें आगे जो एमएससी वगैरह में आपको पढ़ना होगा, एम्फीबियंस का एवोल्यूशन कैसे हुआ, एम्फीबियंस एक्चुअली में धरती पे आए कैसे, उन्होंने, अ, धरती पे कैसे आए और वो लोग के पास दो करेक्टर कैसे होता है, ये लोग धरती पे भी रह सकते हैं, पानी में रह सकते हैं, ये कैसे होता है, तो इनका एवोल्यूशन पढ़ेंगे ना तो आपको अच्छे से पता चल जाएगा। लेकिन आप बस इतना याद रखें, they are the first cold blooded vertebrates those who can live on land, survive on land. अगला पॉइंट ध्यान देंगे, they are amphibious in nature. ये मैंने बता दिया, ये दोनों जगह रहेंगे। एम्फीबियस मतलब दोनों जगह, लैंड एंड वाटर में रहेंगे। तो they are amphibious in nature.
They can live on land as well as in water. They are mostly found in warm countries. They are mostly found in warm countries, tropical region countries, ठीक है, ये भी डिस्कस कर दिया ऊपर में। और they are ectothermic, ectothermic cold blooded animals को ही बोलते हैं, ठीक है, टेक्निकल लैंग्वेज है, साइंटिफिक लैंग्वेज में इसको एक्टोथर्मिक बोलेंगे, कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स का ही दूसरा नाम होता है। आगे थर्ड पॉइंट देखेंगे, इनका जो बॉडी होता है, बॉडी डिवाइडेड होता है टू मेजर पार्ट्स में। Body is divisible into head and trunk, ठीक है। इनका अगर बॉडी को देखेंगे, जितने भी आपके, अ, जितने भी आपके एम्फीबियंस होंगे उनके बॉडी दो पार्ट में डिवाइडेड रहेंगे, ठीक है। एक हेड पाया जाएगा, एक ट्रंक पाया जाएगा। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस है, कुछ एम्फीबियंस ऐसे भी होते हैं जिनके बॉडी के तीन पार्ट्स में डिवाइडेड रहता है, इनके तीन पार्ट होते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए, बॉडी इनके तीन पार्ट्स में डिवाइडेड रहेगा। पहला कौन सा है? पहला तो आप लोग का हेड ही मिल जाएगा, दूसरा ट्रंक, एंड कुछ में टेल्स भी पाए जाते हैं। कुछ एम्फीबियंस में जब वो एडल्ट रहेंगे ना फिर भी उनका टेल डिसअपियर नहीं होता है। फ्रॉग में हो जाता है डिसअपियर, लेकिन कुछ एम्फीबियंस ऐसे हैं जिनका टेल डिसअपियर नहीं होता है, चाहे वो बच्चा रहे चाहे वो एडल्ट रहे, उनका टेल में कोई परिवर्तन नहीं आता है। तो वैसे एनिमल्स के तीन बॉडी पार्ट हो जाएंगे, लेकिन ज़्यादातर एनिमल्स के बॉडी पार्ट दो ही होते हैं। जैसे कि frog, 90% of the species are frog, तो ज़्यादातर एनिमल में हेड एंड ट्रंक के दो मेजर पार्ट्स होते हैं, बॉडी के दो मेजर पार्ट्स में बॉडी डिवाइडेड होता है। लेकिन वही मैंने बोला है ना, एक एक्सेप्शन है, अ, जैसे कि एक्सेप्शन है टेल में प्रेजेंट इन सम एम्फीबियंस, कुछ एम्फीबियंस में टेल्स भी प्रेजेंट होते हैं, इसी के कारण कुछ एम्फीबियंस में बॉडी के तीन पार्ट होते हैं, एक हेड एंड ट्रंक प्लस में टेल। लेकिन ज़्यादातर 90% ऑफ बॉडी आर, uh, 90% of amphibians are divisible into two body parts, head and trunk. Okay, next point, the skin is smooth and as well as rough. तो फ्रॉग जो हैं, दोनों तरह के फ्रॉग आप देख सकते हैं, एक स्मूथ फ्रॉग भी देख सकते हैं और रफ फ्रॉग भी देख सकते हैं। तो दोनों तरह के फ्रॉग्स पाए जाएंगे, दोनों तरह के एम्फीबियंस पाए जाएंगे, smooth amphibians, smooth tadpoles and rough tadpoles. तो ये सारे एम्फीबियंस में आपको दोनों तरह की चीज़ें देखी जाएंगे। आप, आपने कभी अगर जीवन काल में कभी भी लाइफ में मेढक को छुआ भी होगा या पकड़ा भी होगा तो आपको पता चलता होगा कितना स्मूथ होता है वो, ठीक है। लेकिन कुछ एनिमल्स रफ भी होते हैं, कुछ एम्फीबियंस। और having the gland which keep it moist, और एम्फीबियंस में एक, अ, खास प्रकार का ग्लैंड होता है, ठीक है, जो उनको मॉइस्ट रखता है। आप जब भी उनको छुएंगे ना, मेढक को या कोई भी एम्फीबियंस को, तो उनका बॉडी आप पाएंगे चिपचिपा टाइप का और थोड़ा सा आपको कोल्ड फील होगा या फिर थोड़ा सा आपको तो लगेगा कि हाँ चिपचिपा हो गया मेरा हाथ या फिर कुछ ऐसा। तो उनका मॉइस्ट उनके बॉडी में प्रेजेंट होती है क्योंकि उनके पास एक ग्लैंड्स होते हैं स्पेशल टाइप के, जितने भी एम्फीबियंस होते हैं। Next point, they are usually without scales. Without scales कहने का मतलब होता है इनके पास कोई भी एक तरह का, आ, जो कवरिंग होता है, प्रोटेक्टिव कवरिंग जो उसके शरीर को बचाता है, वो प्रेजेंट नहीं होता है, क्योंकि विदाउट स्केल्स मतलब विदाउट कोई कवरिंग का इनका बॉडी होता है, ठीक है। इनका बॉडी आप जब भी देखेंगे तो एक जेली लाइक, पाउच में सारा टेडपोल वगैरह होता है, कोई कवर उसके ऊपर नहीं होता है। जैसे कि ह्यूमन का, ह्यूमन सॉरी गलती हो गई यार, माफ़ करना, ह्यूमन नहीं, जैसे कि आप देखेंगे मुर्गी का अंडा, ठीक है, मुर्गी हेंस का अंडा देखते हैं तो उनके ऊपर एक वो जो ऊपर में वाइट वाइट होता है जिसको फोड़ के आप अंडा खाते हैं, तो वो जो होता है कवरिंग होता है, वो एक तरह का कवरिंग हुआ। लेकिन टेडपोल जो होता है ना वो किसी तरह के कवरिंग में नहीं पाया जाएगा। आप जब देखेंगे तो वो खास तरह का एक जेली लाइक, अ, प्रोटेक्शन होता है उसमें वो रहता है, लेकिन उसके पास स्केल्स एब्सेंट होते हैं, कवरिंग एब्सेंट होता है। यही मैं कहना चाह रहा था। तो they are without scales, without covering, protective covering, और but if present they can hidden beneath the skin. कुछ एनिमल्स होते हैं जिनमें स्केल्स पाए जाते हैं, कुछ ही, कुछ एनिमल्स मात्र होते हैं, ज़्यादातर में विदाउट स्केल्स होते हैं, लेकिन कुछ में पाया जाता है, लेकिन किस फा-, कोई काम का नहीं, वो दिखेगा नहीं, आप उनको बता नहीं सकते हैं कि हाँ उसमें कवरिंग है कि नहीं, क्योंकि वो हिडन रहता है। कुछ एनिमल में पाया जाता है, बस कुछ कुछ में पाया जाता है, लेकिन उनका जो है ना हिडन रहता है, नहीं देख सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल है कैसलियंस, इसमें स्केल्स पाया जाएगा, प्रोटेक्टिव कवरिंग पाई जाएगी, लेकिन हिडन रहती है, देख नहीं पाते हैं कोई, बीनीथ मतलब अंदर में। तो इस तरह से आगे बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स देखते हैं, पेयर्ड फिन इज एब्सेंट। इस लाइन का मतलब है जितने भी आप एम्फीबियंस देखेंगे, आ, उनमें क्या होता है ना, फिन्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन paired fins are absent. Paired में नहीं पाए जाएंगे, जोड़े में नहीं पाए जाएंगे, अकेले पाया जाएगा, ठीक है, पेयर में नहीं पाया जाएगा। अनपेयर्ड फिन्स पाया जाता है, मे बी प्रेजेंट, यहाँ पर भी मे बी लगा हुआ है, मतलब कुछ एनिमल्स में पाया जाएगा, कुछ एनिमल्स में नहीं जा पाया जाएगा, तो मे बी लगा हुआ है तो समझ सकते हैं बातों को। Two pairs of limbs are used for locomotion. जितने भी एम्फीबियंस होते हैं उनमें टू पेयर्स ऑफ लिम्स मतलब टू पेयर्स मतलब टोटल चार लिम्स होते हैं, और चारों लिम्स इनको लोकोमोशन करने में, इधर से उधर ले जाने में, मूवमेंट करने में हेल्प करती है, मदद करती है। Two pair of limbs are found in adult amphibians. Okay, तो इस तरह से इनका ये फीचर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में याद रख लेना, एग्जाम में लिख देना। लेकिन टू पेयर ऑफ लिम्स एक ऐसा एनिमल्स है जिनमें नहीं पाया जाता है। ये कैल्शियंस जो है ना, इसमें टू पेयर्स ऑफ लिम्ब नहीं पाया जाता, तो एक्सेप्शंस में ये आ जाता है, ठीक है। तो इनको भी याद रखिएगा, two pair of limbs are not found in this type of calcians animals. आगे देखते हैं point number seven. Point number seven जो है वही मैंने जो बताया ना आपको, इनका जो गिल्स होता है, जब ये पानी में रहते हैं तो इनके पास गिल्स होता है। जैसे ही ये धरती पे आते हैं लैंड पे, क्योंकि एम्फी-, एम्फीबियंस जो होते हैं दोनों जगह रहते हैं, धरती पे इधर आधा लैंड पे भी रहते हैं। तो ध-, जब भी वो पानी में रहते हैं तो उनके पास गिल्स होता था, मैंने डिस्कस करा। जैसे ही वो लैंड पे आते हैं तो उनको सांस लेने के लिए उनके पास लंग आ जाती है, लंग्स बन जाती है। और वो पूरा प्रोसेस आपने देख ही लिया यहाँ से कैसे ये इतना, ये इतना छोटा से टेडपोल से ये एडल्ट फ्रॉग बना। तो एडल्ट फ्रॉग में लंग्स पाई जाती है, ठीक है, और टेडपोल्स में गिल्स पाई जाती है। वही वाला अगला पॉइंट है, the gills are present at least at larval stages. इस लाइंस का मतलब ये हुआ, जितने भी एम्फीबियंस होंगे, जितने भी यार 6000 स्पीसीज है ना, 6000 से ज़्यादा ही हैं, तो उनमें कम से कम सभी के सभी एम्फीबियंस में कम से कम लार्वल स्टेजेस में या फिर यानी बच्चा स्टेजेस में, अ, ये जो लार्वल स्टेजेस है, ठीक है, ये लार्वल स्टेजेस जो देख रहे हैं, जितने भी एम्फीबियंस होंगे सभी का एक अपना लार्वा स्टेज होगा, तभी तो वो बड़ा होगा। कोई पैदा ही बड़ा थोड़ी होता है, लार्वा पहले रहता है फिर बड़ा होता है, सारी चीज़ें होती है ना। तो जितने भी लार्वल स्टेजेस पाए जाएंगे एम्फीबियंस के, जितने भी एनिमल्स होते हैं उनमें लार्वल स्टेजेस में जो है ना गिल्स कम से कम सभी में प्रेजेंट होंगे, ठीक है। और कुछ एनिमल्स ऐसे होंगे जिनमें गिल्स जो होता है जैसे जैसे डेवलपमेंट होता है एडल्ट बनते हैं तो गिल्स किसी किसी में गायब हो जाता है, खत्म हो जाता है, लेकिन किसी किसी में रह भी जाता है। तो ये दोनों पॉइंट ध्यान रखिएगा। देखिए ये जो वो वाला लाइन बोला ना, the gills are present at least, at least in larval stages of all amphibians, सभी एम्फीबियंस में लार्वल स्टेजेस में पाई ही पाई जाएगी, ओके। लेकिन some adult forms also carry external gills, कुछ एडल्ट में एक्सटर्नल गिल्स, अ, पाए जाते हैं, कुछ एडल्ट में एक्सटर्नल गिल्स जो था वो डिसअपियर हो जाता है, उनके पास सिर्फ लंग ही बचता है। लेकिन कुछ एनिमल्स ऐसे भी होंगे जिनमें आपको क्या होता है ना, अ, गिल्स भी पाया जाएगा उसका बॉडी में, और उसके बॉडी में आपके लंग्स भी पाया जाएगा, दोनों पाया जाएगा। कुछ एनिमल्स हैं, अ, जिसका सबसे बढ़िया एग्जांपल यहाँ पर देखिए दोनों का नाम दिया गया है, प्रोटियोस एंड नेक्टुरस। ये दोनों एग्जांपल्स हैं ना, इनके पास गिल्स भी है और लंग्स भी है, बड़ा होने पर भी एडल्ट होने पर भी दोनों मौजूद हैं इनके अंदर। तो ये दोनों से सांस ले सकते हैं, जो जिन जो इनको अच्छा लगे, लेकिन जितने भी हैं दोनों जगह रहते हैं ये लोग ना। तो पानी में जाने के लिए क्या करेंगे, पानी में जाएंगे तो लंग्स से सांस थोड़ी लेंगे, गिल्स वगैरह से सांस लेंगे। और तो ज़्यादातर आप इसे याद रखिएगा दोनों तरह के ये लोग, अ, रिस्पायरेटरी सिस्टम कर सकते हैं, सांस दोनों जगह से ये ले, ले सकते हैं, ठीक है। और कुछ एनिमल्स तो स्किन से भी सांस लेते हैं, आपको ये भी याद रखना है, कुछ एनिमल्स स्किन से भी सांस लेते हैं। आगे बात करते हैं, इनके जो खोपड़ी होती है, स्कल इनका होता है वो डाइकोंडाइलिक होता है। डाइकोंडाइलिक मतलब दो कॉन्डाइल्स पाए जाएंगे, विथ टू ऑसिपिटल कॉन्डाइल्स इसके अंदर पाए जाते हैं। आपको डाइकोंडाइलिक मोनोकोंडाइलिक क्या होता है नहीं पता है तो आप लोग मेरी वीडियो बनी हुई है उसको जरूर देख लेना। बस यहाँ पर ये देखिए इसका जो स्कल है, डाई मतलब दो होता है, कॉन्डाइलिक दो कॉन्डाइलिक जिसके पाए जाएंगे वो उनका डाइकोंडाइलिक कहेंगे। तो इसका स्कल जो टाइप होता है डाइकोंडाइलिक होता है, और ये डाइकोंडाइल्स दो कॉन्डाइल्स होते हैं इसके, ठीक है। डाइकोंडाइल्स जो होते हैं दो कॉन्डाइल्स, ये जुड़े होते हैं वर्टिब्रल कॉलम से, रीढ़ की हड्डी से, क्योंकि हम लोग CHORDATA पढ़ रहे हैं और सारे एनिमल्स जो CHORDATA में आएंगे उनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाएगी, तो ये वर्टिब्रल कॉलम इसमें भी है। उसके बाद देखते हैं रिस्पायरेशन का मैंने आपको बता ही दिया। जितनी भी एम्फीबियंस है, कुछ एम्फीबियंस जो हैंगे तीनों से कर लेते हैं, लंग से भी रिस्पायरेशन कर लेते हैं, स्किन से भी रिस्पायरेशन कर लेते हैं, गिल से भी रिस्पायरेशन कर लेते हैं, ठीक है। कुछ एनिमल्स के पास सिर्फ लंग्स होता है तो लंग्स से रिस्पायरेशन करते हैं, कुछ एनिमल्स के पास सभी होता है तो सभी से रिस्पायरेशन करते हैं। तो इनका जो रिस्पायरेटरी ऑर्गन है सभी होगा, लंग्स भी रिस्पायरेटरी ऑर्गन है एम्फीबियंस में, स्किन भी रिस्पायरेटरी ऑर्गन की तरह काम करता है एम्फीबियंस में, गिल्स भी रिस्पायरेटरी रिस्पायरेशन ब्रीदिंग करने में मदद करता है एम्फीबियंस में, एंड ब्यूकोफेरिंजियल कैविटी भी रिस्पायरेशन करने में मदद करता है एम्फीबियंस एनिमल्स को, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट द हार्ट, इनका जो दिल होता है तीन चैम्बर का होता है, थ्री चैम्बर होता है, मतलब तीन कमरे होंगे, ठीक है। सॉरी ये तो चार बन गया, ये तो ह्यूमन का बन गया, सॉरी। इनके टोटल तीन ही कमरे होंगे। तीन कमरे में क्या होता है ना, दो इनके पास ऑरिकल्स पाई जाएगी, दो ऑरिकल्स एंड एक वेंट्रिकल्स, तो थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है इनका, दो ऑरिकल्स एंड वन वेंट्रिकल्स का होता है एम्फीबियंस में ऐसा देखा। और इनके हार्ट में, इनके हार्ट में इनके पास दो ऐसी चीज पाई जाती है, साइनुस वीनोसस एंड ट्रूनुकस एस्ट्रियोसस, ठीक है। ये दोनों इनके, अ, हार्ट में पाई जाती है और इनमें दोनों तरह की जो है सिस्टम देखी जाती है, hepatic portal system, renal portal system, both, uh, are seen in amphibians. Hepatic portal system and renal portal system are were developed in amphibians. आ जाता है ऑब्जेक्टिव में तो मारिएगा बोथ, ठीक है, ऑप्शंस में आया तो। और इनके अंदर जो आरबीसी होती है, रेड ब्लड कार्पसल्स जो होता है वो बाई कॉन्वेक्स टाइप का होता है, ओवल दिखता है और न्यूक्लिएटेड होता है, मतलब न्यूक्लियस वगैरह पाई जाती है उनमें, ठीक है। वेल डेवलप आपका यहाँ पर सर्कुलेटरी सिस्टम भी होता है इनके अंदर।
आगे देखते हैं ये जो एक्सक्रेशन करते हैं किडनी के थ्रू वो कैसे करते हैं। तो सबसे पहले बात, जो जितने भी एम्फीबियंस हैं उनमें किडनी पाई जाती है, ये ध्यान रखना। कोई अगर आपसे बोले कि किडनी उनमें नहीं होता है तो उनको मारो दो चाटा। तो किडनी सभी में पाई जाएगी और किडनी जो पाई जाएगी उसका भी टाइप होता है। तो ये इनके अंदर जो किडनी पाई जाती है वो मीजोनेफ्रिक टाइप ऑफ किडनी देखी जाती है। किडनी के तीन टाइप होते हैं, मैंने आपको बताया था काफ़ी अच्छे से दस शायद सेकेंड लेक्चर में, सेकेंड क्लास में, तो वहाँ से जाके देख लीजिएगा। तो इनके अंदर जो किडनी पाई जाएगी मीजोनेफ्रिक टाइप ऑफ किडनी पाई जाएगी और इनके अंदर यूरिनरी ब्लैडर भी पाया जाता है। यूरिनरी ब्लैडर का जो काम होता है यूरिन को, वेस्ट मटेरियल को स्टोर करना, ठीक है, स्टोर करके रखता है। जब आपको भी लगता होगा थोड़ा टॉयलेट तो आप भी रो जिनको बर्दाश्त करने की क्षमता होगा वो कर लेते हैं ना, मतलब अभी लगा हुआ है लेकिन अगल बगल में बहुत सारे लड़के लड़की हैं मतलब हैं तो थोड़ा शर्म लगता है तो उसको अपना टॉयलेट को रोक के रखते हैं। कहाँ पे वो रहता है और स्टोरेज कहाँ पर है आपका, आपका यूरिन यूरिनरी ब्लैडर में रहता है। ठीक उसी प्रकार जितने भी एम्फीबियंस होते हैं उनमें भी यूरिनरी ब्लैडर पाया जाता है, वहाँ पे वो अपना वो जो भी वेस्ट मटेरियल रहता है वो स्टोर करके रखते हैं, ठीक है, फ्रॉग में। तो यहाँ पर इनके दो तरह के वेस्ट मटेरियल पाए जाएंगे, दोनों का नाम है, एक है देखिए, एक है यूरियोटेलिक एंड दूसरा है एमिनियोटेलिक। तो इनका मतलब क्या हुआ, इनका मतलब यही होगा, इनके नाम से ही पता चल जाएगा। देखिए यहाँ पर अमोनिया आपको दिख रहा होगा तो अमोनिया यहाँ पर लिख लीजिएगा, और यहाँ पर आपको यूरिन दिख रहा होगा, यू से यूरिन, यू से यूरियोटेलिक हो जाता है। तो अमोनिया जी, वैसे एम्फीबियंस जिनका बेस्ट मटेरियल अमोनिया के रूप में निकलता है उसको हम लोग एमोनियोटेलिक फ्रॉग्स बोलते हैं। तो उसमें आ जाते हैं सैलामेंडर्स, सैलामेंडर्स आर एमोनोटेलिक्स, ठीक है। लेकिन कुछ जो बेंग होते हैं, फ्रॉग्स होते हैं या फिर टोड्स होते हैं वो यूरियोटेलिक होते हैं। ये अपना बेस्ट मटेरियल किस फॉर्म में निकालते हैं, यूरिन की फॉर्म में ये निकालते हैं बाहर, ठीक है, ठीक है, अपना टॉयलेट यूरिन की फॉर्म में निकालते हैं बाहर, तो ये यूरियोटेलिक हो गया। Frogs and toad are the best example of this ureotelic. Next point समझते हैं, इनके अंदर जो कान होती है, ईयर, ईयर जो होता है ना, इनके अंदर कान की दो मुख्य भाग होती है। Ear consist of internal and middle ear, ठीक है, और इंटरनल एंड मिडिल ईयर इनके कान के दो कंसिस्ट पार्ट होते हैं, तो इंटरनल एंड मिडिल ईयर पाए जाते हैं। टाइम्पोनम, इसको आउटर मेम्ब्रेन बोलते हैं। किसका आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है, तो इसको आउटर मेम्ब्रेन बोलते हैं टाइम्पोनम को, ठीक है। And it covers middle ear, जो मिडिल ईयर होता है इसको पूरी तरह से कवर कर देता है टाइम्पोनम, ठीक है, आउटर मेम्ब्रेन होता है और it's cover the middle ear. The eyes have eyelid, जब ये टेडपोल अपना जो है जैसे ही जैसे ग्रोथ होता है तो उनके पास आईज होता है, तो उसके बाद धीरे धीरे आईलिड भी आ जाता है। तो eyes have eyelid in adult, और nictitating membranes is well developed. तो जो निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होता है वो भी एक आईलिड का प्रकार ही है, थर्ड आईलिड मेम्ब्रेन होता है। तो आप लोग फिगर में देख सकते हैं क्या होता है निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन, ओके। और ये सिर्फ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा एम्फीबियंस में, कुछ हैविस में भी मिलता है, कुछ पक्षी में भी निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन प्रेजेंट होता है। Ten pairs of cranial nerve present, इनके अंदर दिमाग भी होता है, ब्रेन भी होता है। ब्रेन जो है क्रेनियम से ढका भी होता है और क्रेनियम से ढका भी होता है, और उनके पास total ten pairs of cranial nerves होता है। टेन पेयर्स मतलब टोटल ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। पेयर मतलब जोड़ा होता है, जोड़े में एक जोड़े में दो होते हैं, तो टोटल ट्वेंटी क्रेनियल नर्व्स इनमें पाए जाएंगे। आगे है point number fifteen, lateral line system is found during the development. जब आप डेवलपमेंट देख रहे थे टेडपोल से एडल्ट फ्रॉग का, या फिर टेडपोल से फिर जो है आपका जो भी है स्लेमेंडर्स वगैरह है, एग्जाम्पल जितने भी एम्फीबियंस के, अब उनके डेवलपमेंट के दौरान लेटरल लाइन सिस्टम भी देखा जाता है। लेटरल लाइन सिस्टम क्या होता है, ये एक तरह का सेंसरी ऑर्गन होता है जो कि जितने भी सेंस करने में मदद करता है फ्रॉग्स वगैरह को। तो आपको भी सेंसरी ऑर्गन पता होगा जो सेंस करने में मदद करता है। ह्यूमंस के भी बहुत सारे सेंसरी ऑर्गन होते होते हैं, जैसे हम लोग सूंघते हैं नाक से तो वो सेंस करता है, ठीक है। तो सेंसरी ऑर्गन वैसे ही इन लोगों में भी पाया जाता है और उसको बोलते हैं लेटरल लाइन सिस्टम, ठीक है। आगे sixteen point, fertilization is external, मैंने पहले ही बता दिया, अंडा वगैरह दिखा दिया कैसे होता है, कैसे एम्ब्रायो बनता है, सारी चीज़ें। तो सारी चीज़ें बाहर हो रही थी तो एक्सटर्नल हो रही थी, तो इसीलिए इसका फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, ठीक है। लेकिन एक्सेप्शंस भी हैं यहाँ पे। स्लेमेंडर जो होता है ना, इनमें फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल ना हो करके इंटरनल होता है। ये एम्फीबियन, ये ऐसे एम्फीबियंस में आते हैं, ज़्यादातर एम्फीबियंस में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा बाहर में, लेकिन ये ऐसे एम्फीबियंस है स्लेमेंडर्स जिनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन करते हैं ये, ठीक है। स्लेमेंडर्स हो गया, स्लेमेंडर्स का ही भाई होता है इक्थैथियोपिस, जो भी इसका प्रोनाउंसिएशन है, इसको ब्लाइंड वॉर्म बोलते हैं। ये दोनों क्या करते हैं, फर्टिलाइजेशन जो होता है इसका इंटरनल होता है, बॉडी के अंदर होता है, इसका जो संतान होता है बॉडी के अंदर ही निर्माण होता है, डेवलप्ड होता है, ठीक है। ये दोनों एग्जाम्पल्स याद रखिएगा। आगे देखते हैं, दे आर मोस्टली ओविपेरस। जितने भी आपको एम्फीबियंस देखेंगे वो ज़्यादातर आपको ओविपेरस ही दिखेंगे, ठीक है। बट कुछ जो होते हैं विविपेरस भी हो जाते हैं, कुछ जैसे कि ये स्लेमेंडर्स, स्लेमेंड्रा जो होते हैं ना, वो विविपेरस भी होते हैं। विविपेरस कहने का मतलब, विविपेरस वो जानवर होते हैं जो अपने संतान को अपने बॉडी में डेवलपमेंट पूरी करवाते हैं और अंडा नहीं देते हैं। उनका बच्चा इतना था, फिर बड़ा होता है, फिर बड़ा होता है, फिर बड़ा होता है, तो पूरा डेवलप हो करके उसकी डिलीवरी होती है। तो वैसे एनिमल्स को हम लोग विविपेरस एनिमल कहेंगे, ठीक है। लेकिन ओविपेरस एनिमल जो एग्स वगैरह ले करती है और डेवलपमेंट फर्दर बाहर होता है। एग्स से निकलता है बेचारा, निकल के फिर थोड़ा बड़ा होता है, बड़ा होता है, फिर जाके टोटल एडल्ट बनता है। तो ये बाहर में होता है, तो ओविपेरस इसको कह सकते हैं। ओविपेरस विविपेरस तो काफ़ी बच्चा वाला चीज़ है, आपको पता ही होगा पहले से ही। तो ये रहा। तो ज़्यादातर कहने का मतलब ये है, जितने भी एम्फीबियंस होते हैं ज़्यादातर जो होते हैं ओविपेरस होते हैं, अंडा देने वाले होते हैं, कम ही होते हैं जो बच्चा देते हैं, ठीक है। स्लेमेंड्रा है जो इंटरनल फर्टिलाइजेशन भी करता है और उसकी बॉडी में इंटरनल फर्टिलाइजेशन करेगा तो उसके पेट में उसके बच्चे का निर्माण होगा, डेवलपमेंट होगा, फिर बच्चा बड़ा हो जाएगा तो वो पैदा हो जाएगा। तो स्लेमेंडर में जो है विविपेरस टाइप का होता है, एक्सेप्शंस में आता है स्लेमेंडर। और आप देखेंगे ये स्लेमेंडर यहाँ पर भी एक्सेप्शन में आ रहा है, स्लेमेंडर यहाँ पर भी एक्सेप्शन में आ रहा है, फर्टिलाइजेशन बहुत जगह ये स्लेमेंडर एक्सेप्शंस में आया है। तो स्लेमेंडरिया जो है उसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है, काहे कि इसका बहुत बार हमने जिक्र कर दिया है एक्सेप्शंस में। Point seventeen, they return to water for breeding. ये ब्रीडिंग करने के लिए, कॉपुलेशन करने के लिए, अपने संतान को पैदा करने के लिए ये वापस कहाँ चले जाती है, वाटर में जाके ब्रीडिंग करती है, ठीक है। ब्रीडिंग करने के लिए कहाँ जाती है, वाटर में जाती है, लैंड पे ये ब्रीडिंग नहीं करती है। तो आगे देखते हैं, male lacks of copulatory organ. Male के पास कॉपुलेटरी ऑर्गन नहीं होता है। कॉपुलेटरी ऑर्गन मतलब जिससे कॉपुलेशन करते हैं, जैसे कि ह्यूमंस में देखें, मेल में, मेल में कॉपुलेटरी ऑर्गन क्या होता है, पेनिस होता है। फीमेल में जान भी करते हैं आप लोग। तो इस तरह से जितने भी एम्फीबियंस में मेल पाए जाएंगे उनमें कॉपुलेटरी ऑर्गन्स अब्सेंट होती है, ठीक है। और metamorphosis, the metamorphosis is usually present, ये तो मेटामॉर्फोसिस वाला आपने देखा ही, सारे एम्फीबियंस में पाए जाते हैं और करते हैं वो लोग। A fish like larva tadpole is present, tadpole के बारे में भी आप जानते ही हैं, तो ये यूजलेस लाइन है, इसको लिखने का कोई जरूरत नहीं है, ये आपको पहले से पता है। मेटामॉर्फोस ये कहना, ये बस यही चाह रहा था कि जितनी भी एम्फीबियंस है उनमें मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है और टेडपोल वाला लार्वा फॉर्म भी देखा जाता है जितने भी एम्फीबियंस है, तो वही कहना चाह रहा था। तो ये आप लोगों को पहले से मैंने पढ़-, पढ़ा दिया और आप इतना बेसिक चीज़ें आपको पता होगी। लास्ट पॉइंट, लास्ट पॉइंट है और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, they occur in fresh water and moist land. ये ज़्यादातर सैलिन वाटर जो होता है ना, ओशियन वाला, जिसमें खारे पानी होते हैं, सैलिनिटी ज़्यादा होती है, वहाँ पे ये नहीं मिलेगा। ये ज़्यादातर फ्रेश वाटर खा मीठे पानी में पाया जाता है, अ, जहाँ पे भी मीठा पानी है। और मॉइस्ट लैंड जहाँ पे नमी ज़्यादा होती है वहाँ पे ज़्यादा देखे जाते हैं, पाए जाते हैं। Amphibians are not found in sea water, ठीक है, नहीं वहाँ पर जाते पाए जाते हैं। सी वाटर के पास, समुद्री में ये नहीं पाए जाएंगे ना। लेकिन यहाँ पे भी कुछ एक्सेप्शंस हैं भाई, कुछ हैं एक्सेप्ट फ्यू, जो कि यहाँ पर खारे पानी में भी मिल जाते हैं, कुछ हैं, कुछ ही हैं, तो एक्सेप्शंस हैं। इसका एग्जाम्पल वगैरह छोड़ो, हटाओ। Amphibia को ना टोटल चार भाग में बांटा गया है, टोटल चार भाग में, एक दो तीन चार, जिसमें एक दो तीन जो है जो है चल बसा, ये तीनों चल बसा दुनिया से, अब ये नहीं रहा हम लोग के बीच। बहुत ही दुखद घटना है। अब मतलब कहने का मतलब ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, अभी नहीं है। ये जो पहला टाइप है, पहला सब क्लास है, वो नहीं है। दूसरा सब क्लास भी एक्सटिंक्ट हो गया, third class, third sub class भी एक्सटिंक्ट हो गया। अभी बस एक ही बचा है आपके पास, चौथा, जिसको हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे। जो एक्सटिंक्ट हो गया ना उसके बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू बस लेंगे और थोड़े दो तीन पॉइंट्स है जो आपको याद करने हैं, बाकी आपको डिटेल में बस इसको पढ़ना है, चौथे वालों को डिटेल में पढ़ना है और आपको याद भी एग्जाम में भी बस यही पूछा जाता है, ठीक है। ये जो एक्सटिंक्ट हो गए हैं, अभी धरती पे नहीं है, बचे हैं, उनके बारे में देखते हैं। सबसे पहले amphibians are divided into four sub classes, जिनमें से तीन एक्सटिंक्ट हो चुका है और तीनों एक्सटिंक्ट को हम लोग एक ग्रुप में रख देते हैं और उस ग्रुप का नाम रख देते हैं स्टेगोसिफेलिया। स्टेगोसिफेलिया में ये तीनों आ जाता है, जो तीनों गायब हो चुका है अभी नहीं है, तो उनको एक मेजर मतलब ग्रुप बना दिया गया है। तीनों को एक ही साथ बोलना हो, जो एक्सटेंट खत्म हो चुका है तीनों एक ही साथ बोलना हो तो ये नाम यूज कर लेना, ठीक है। इनमें तीनों का नाम इंक्लूड हो जाता है। तो सबसे पहला देखते हैं जो एक्सटिंक्ट हुआ हुआ है उसको देखते हैं। देखिए सबसे पहला सब क्लास लेब्रिंथोडोंटिया, ठीक है। और ये जो है सबसे पहला पॉइंट इसमें याद ये क्या करेंगे, ये एक्सटिंक्ट हो चुका है, ये भी दुनिया में नहीं है। दूसरा पॉइंट क्या करेंगे इसमें याद, ये जो कब से कब पाए जाते हैं, इसके टाइमिंग एरा है। अपने इवोल्यूशन चैप्टर में पेलोजोइक मेसोजोइक एरा पढ़ा होगा, कब से कब का टाइमिंग है, ठीक है। तो ये जो है ना पेलोजोइक एरा में ज़्यादातर देखने को मिले थे। पेलोजोइक मतलब बहुत साल पहले यार, बहुत साल पहले की बात है, मॉडर्न नहीं है, मॉडर्न साक्ष्य इसके नहीं है, बहुत साल पहले। पेलोजोइक एरा मतलब समझ लो बहुत ही पुराना। एवोल्यूशन चैप्टर पढ़े होगे तो आप लोग को ज़्यादा अच्छे से ये समझ में आ रहा होगा पेलोजोइक कौन से समय की बात कर रहा हूँ, बहुत पुराना है समय। और अर्ली मेसोजोइक एरा में पाए जाते थे ये, ठीक है। इनका टाइमिंग है तो ये याद रख लेना, नोट्स में बना लेना। और earliest ancestor with labyrinthine folds in teeth, जितने भी इसके अंतर्गत एनिमल्स आएंगे इस सब क्लास में, उनमें क्या देखा जाता था, तीथ देखा जाता था, और तीथ जो होता था लेवरिंथाइन फोल्ड इन तीथ पाया जाता था, इनके तीथ में लेवरिंथाइन फोल्ड्स पाया जाता था, इसलिए इसका नाम भी देखिए लेवरिंथोडोंटिया इसका नाम है। तो ये तीनों पॉइंट इसका याद रखिएगा, ठीक है। अभी इस सब क्लासेस के कुछ ऑर्डर्स में बांटा गया है। सब क्लासेस के आपने पढ़ा होगा ना क्लासिफिकेशन अप टू ऑर्डर, तो ये ऑर्डर है, पहला ऑर्डर, दूसरा ऑर्डर, टोटल थ्री ही है शायद, देख लेते हैं। हाँ, तीन ऑर्डर इसके हैं, तीनों ऑर्डर का बस नाम याद रखना है, ठीक है। और तो ये आप लोग याद रखिए ना रखिए बात बराबर है, इतना डिटेल में आपको पढ़ना भी नहीं है। पहला ऑर्डर है गेलिया, इक्थियोस्टेगेलिया है पहला, ठीक है। इनमें टिकटालिक, एंथोस्टेगा एंड इक्थियोस्टेगा, ये तीनों जो हैं इनके अंतर्गत आते हैं, इनके एग्जाम्पल्स हैं। तो बस अब इसका नाम लिख लेना अपनी कॉपी में, एग्जाम्पल्स लिखने की ज़रूरत नहीं है। बशर्ते आप अगर फ्यूचर में पढ़ना चाहते हैं, आपको जूलॉजी अच्छा लगता है तो ज़रूर लिख लेना तीनों, ठीक है। दूसरा ऑर्डर है जिसको हम लोग बोलते हैं, देख लीजिए टेनोस्पोंडाइली, टेनोस्पोंडाइली है और इनमें जियांट एम्फीबियंस, जितने भी बड़े बड़े एम्फीबियंस हैं, और जैसे कि कोकोप्स, बुटोनेरिया, इतने बड़े बड़े एम्फीबियंस थे, सारे के सारे इस ऑर्डर में रखे गए थे, इस सब क्लास के सेकेंड ऑर्डर में रखे गए हैं। तो ये याद रख लेना दूसरा वाला नाम। थर्ड वाला नाम, थर्ड ऑर्डर जो है, एक है एंथ्राकोसोरिया, एंथ्राकोसोरिया है। इनमें एंसेस्टर पाए जाते हैं रेप्टाइल्स के, सच एज एग्जांपल्स में ये इनका नाम याद कर रख सकते हैं, सेमोरिया। ये कौन है? ये रेप्टाइल्स हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। रेप्टाइल्स भी क्या है, हम लोग का वर्टिब्रेटा का जो गैंथोस्टोमाटा है उसका एक मेजर पार्ट है और ये अलग से पढ़ना है। रेप्टाइल्स के एंसेस्टर माने जाते हैं ये एंथोकोसोरिया, तो ये याद रख लेना, बस इतना ही याद रखना है। याद करना चाहें तो कर लें, एग्जाम में बिल्कुल भी नहीं आता ये, ठीक है। दूसरा सब क्लास है, ये भी एक्सटिंक्ट हो चुका है। पहला मैंने बोला ना तीन एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, तो ये दूसरा है, दूसरा भी एक्सटिंक्ट हो चुका है, ये देखिए लिखा हुआ है एक्सटिंक्ट, तो ये तो याद रहना चाहिए। और इसका नाम है लिप्सोपोंडाइली, ठीक है। ये भी पेलोजोइक एरा में पाए जाते थे विथ स्केल, विथ स्केल, इनमें जो है ना स्केल्स पाए जाते थे, बॉडी पे अच्छी खासी कवरिंग पाई जाती थी जो इनको प्रोटेक्शन देती थी, ठीक है, इसकी कवरिंग। तो with scale and scale like ossification in vertebrate, ossification in vertebrate देखा जाता था। एंसेस्टर ऑफ कैल्शियन, ये कैल्शियन जो है ना उनके एंसेस्टर माने जाते हैं, ये ये एंसेस्टर माने जाते हैं कैल्शियंस के, और ये एक्सटेंट हो गए हैं। और एग्जाम्पल दो है, दोनों को लिख लीजिएगा, माइक्रोब्रैंकिस एंड सौरोप्लूरा, ठीक है। थर्ड क्लास पे आते हैं, ये तीसरा भी एक्सटिंक्ट में आता है, ये भी खत्म है, नहीं है आजकल।
तो थर्ड में क्या है, इसका नाम है फाइलोसोपोंडाइली, पिलोजोइक एंसेस्टर है। और ये एंसेस्टर किसके हैं, यूरोडेलस एंड अनुरन्स के। अभी अनुरन्स यूरोडेलस को क्या है आपको पता चल जाएगा जब ये आप चौथा क्लास पढ़ेंगे तो, ठीक है, ये इसका जिक्र मैं करने वाला हूँ आगे। तो ये जो है ना एंसेस्टर हैं, किनके पूर्वज हैं, ये दोनों के पूर्वज हैं ये, ठीक है। इनका जो नाम है फाइलोस्पोंडाइली, ये इन दोनों के पूर्वज माने जाते हैं। With leaf like ossification, leaf like ossification around notochord में, इसके नोटोकॉर्ड में लीफ लाइक ओसिफिकेशन देखने को मिला, मिली थी। तो इनमें जितने भी एनिमल आएंगे उनके छोटी छोटी बॉडी पाई जाएगी और पूंछ भी पाई जाती थी। तो ये फीचर्स जो है ना लिख लेना, ठीक है। ये चौथा सब क्लास है जो कि एक्सटिंक्ट नहीं है, प्रेजेंट है, और इसको हम लोग मॉडर्न Amphibia बोलते हैं। इसको हम लोग मॉडर्न Amphibia नाम दिए हैं क्योंकि ये प्रेजेंट है और ये मॉडर्न है। इसका नाम देखिए क्या है, लीजा Amphibia. नाम में Amphibia लगा हुआ है तो लीजा Amphibia. और ये जो है इनको हम लोग मॉडर्न Amphibia के नाम से भी फेमस है ये, ठीक है। इनको मॉडर्न Amphibia भी कहा जाता है, तो ये मेन पॉइंट हो जाता है। और इनके जो एग्जाम्पल्स है, फ्रॉग्स, फ्रॉग्स मॉडर्न है, टोड्स भी देखे जाते हैं, सैलामेंडर्स, न्यूट्स, ईटीसी, जितने भी एम्फीबियंस हैं आज की डेट में प्रेजेंट धरती पे सारे के सारे मॉडर्न एम्फीबियाज है और लीजा Amphibia है। बात एक ही है, दोनों का नाम एक ही है, मॉडर्न Amphibia कह लो या लीजा Amphibia कह लो, ठीक है। जितने भी आप ये सभी एग्जाम्पल देख रहे हैं किसके हैं, मॉडर्न Amphibia के एग्जाम्पल्स हैं। और इनके पास मैंने ये भी बताया था, मैंने जब पढ़ा रहा था जनरल कैरेक्टरिस्टिक तो मैंने बताया था एम्फीबियंस में स्केल वाला कवरिंग नहीं होता है, एब्सेंट होता है, मतलब नहीं होता है। उनका जो बॉडी होता है एक जेली लाइक सब्सटेंस में अंदर में होता है, वहीं पे उसका डेवलपमेंट होता है। स्केल वाला जो कवरिंग होता है, प्रोटेक्टिव कवरिंग एम्फीबियंस में मिसिंग होता है। तो स्केल लेस स्किन इसकी होती है, इसकी स्किन पे कोई कवरिंग नहीं होती है स्केल टाइप की, ठीक है। Living group with not have a smooth, इसका बॉडी स्मूथ होता है, ये तो आप जान भी करते हैं। अब ये जो लीजा Amphibia है इसके ऑर्डर हैं, इनके टोटल देखिए कितने ऑर्डर, ऑर्डर वन, वन, ऑर्डर टू, ऑर्डर थ्री, ठीक है। टोटल थ्री ऑर्डर्स हैं, तीनों को डिटेल में पढ़ना है और एग्जाम में लिखना है। तो पहला ऑर्डर है इसके सब क्लासेस का, पहला ऑर्डर, पहले ऑर्डर का नाम है apoda, ठीक है। apoda को और भी नाम है, ये कैल्सिया जो है, और इसका एक और नाम है गिम्नोफियोना, ठीक है। तो भी इसका नाम रख लो, apoda, गिम्नोफियोना एंड कैल्सिलिया, तो जो भी इनका नाम रख लो। और इनका चौथा नाम भी है, इनको ब्लाइंड बॉम्ब्स भी कहा जाता है। तो एक ही को चार चार नाम है, तो चारों याद कर लेना सही रहेगा आपके लिए। They are also called as blind worms. Blind worms क्यों कहा जाता है? ब्लाइंड मतलब क्या होता है? अंधा होता है भाई, अंधा। अंधा इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनकी जो आंख होती है ना, आँख इनकी बॉडी के जो इनका जो हेड होता है अंदर में पाया जाता है, आँख दिखता ही नहीं है कि इनके पास आँख भी है क्या, आँख वगैरह अंदर होता है। ब्लाइंडलेस वॉर्म्स होते हैं, अभी देखिए समझ जाएंगे सभी चीज़, टेंशन नहीं लेना। They are also called as blind worm और कैल्सिलियंस। कैल्सिलियंस बोलो या ब्लाइंड वॉर्म्स बोलो, क्योंकि दोनों में दोनों अंधे ही होते हैं। और इनको लिम्बलेस एम्फीबियंस भी कहा जाता है। तो इनके बहुत सारे नाम हो गए हैं यार, आप ही देख लो ना, एक ये नाम याद रखो, एक ऊपर से ये रखो, ये भी रखो, इनका ये भी नाम है, इनको ये भी कह सकते हैं, इनको ये भी कह सकते हैं, सभी इन्हीं के नाम हैं और सभी का अपना मीनिंग है, ठीक है। कैल्शियंस, लिम्बलेस एम्फीबियंस, वह एम्फीबियंस जिसमें लिम्स वगैरह एब्सेंट्स होती है उसको लिम्बलेस एम्फीबियंस बोलते हैं। वह एम्फीबियंस जो ब्लाइंड होते हैं, मतलब आँख होते हुए भी अंधे होते हैं, ब्लाइंड वर्म्स बोलते हैं। तो सभी कैरेक्टर के बेसिस पे इनके नाम दिया गया है, तो सभी नाम्स को याद रखना। और पूरे वर्ल्ड में इसके apoda के 170 स्पीसीज पाई जाती है। पूरे वर्ल्ड में 170 ही, मात्र 170 स्पीसीज एपोडास की पाई जाती है, ठीक है। अब देखिए आगे वाला पॉइंट, लुक लाइक वॉर्म, ये वॉर्म की तरह दिखता है इसीलिए इसका नाम ब्लाइंड वॉर्म्स रखा गया है, ब्लाइंड वॉर्म इसीलिए इसका नाम है। ये वॉर्म्स की तरह दिखता है और कभी-कभी स्नेक की तरह भी ये दिखने में लगता है। दिखने में अपीयरेंस इसका वॉर्म एंड स्नेक की तरह होता है। और इसके पास एक पूंछ होती है, शॉर्ट पॉइंटेड, छोटी पूंछ होती है लेकिन पॉइंटेड टेल्स पाई जाती है। जितनी भी apoda एनिमल्स होंगे आप उनका एग्जाम्पल देखेंगे तो उनमें क्या पाएंगे कि एक शॉर्ट पॉइंटेड टेल पाई जाएगी। और देखिए ये लोग ज़्यादातर कहाँ पे रहते हैं, ये well adapted for burrowing moist land sand, ये जहाँ पर भी नमी वाली जगह होगी ना वहाँ पे बोरो करके वहाँ पे रहते हैं, गड्ढा वगैरह बना के वहाँ पे रहते हैं। तो ये मॉइस्ट लैंड में ज़्यादा प्रीफर करते हैं रहना, अच्छा लगता है इनको। और the long slender body has numerous groups, इनके जो लॉन्ग स्लेंडर बॉडी होती है वो उसमें बहुत सारे ग्रुप्स, न्यूमरस ग्रुप्स, ढेर सारे ग्रुप्स पाए जाएंगे, ठीक है। और इनकी जो आई होती है एपोडास की आई जो होती है, द आईज आर स्मॉल, बहुत ही छोटा आईज होता है और कवर्ड बाय स्किन। देखो कवर्ड बाय स्किन, आई एक तो बहुत ही छोटा है और कवर्ड बाय स्किन, इसीलिए इसका स्किन कवर्ड हो जाता है, स्किन से कवर्ड हो जाता है इसका आई, तो आई दिखता नहीं है, इसीलिए इसको हम लोग ब्लाइंड बोलते हैं। तो क्यों हमको इनका ब्लाइंड वॉर्म नाम पड़ा पता है? ये दिखने में वॉर्म की तरह लगता है और इसका जो आँख होता है ना स्किन से ढका हुआ होता है, इसीलिए इसको ब्लाइंड वॉर्म कहते हैं। और कोई इसके पीछे रीजन नहीं है, बस यही इसके पीछे रीजन है। अंधा होता है बेचारा आँख होते हुए भी, सोच लो क्या। <laughs> अब आगे देखते हैं, आ, इसके अंदर टेंटिकल्स भी पाए जाते हैं। There are tentacles that is a tactile organ. Tactile organ का सीधा मतलब होता है सेंसरी ऑर्गन, जिससे ये लोग सेंस कर सकते हैं, ठीक है। टेक्टाइल ऑर्गन्स का होता है मतलब सेंसरी ऑर्गन, सेंस करने वाले इनके अंदर ऑर्गन्स पाए जाएंगे इनके फॉर्म में, टेक्टिकल, सॉरी टेंटिकल्स के फॉर्म में टेक्टाइल, टेक्टाइल ऑर्गन्स पाए जाते हैं। ओके, सेंसरी ऑर्गन को ही टेक्टाइल ऑर्गन कहते हैं। उसके बाद देखिए जितने भी apoda एनिमल होते हैं उनमें लेंथ फ्रॉम, इनका जो लेंथ होता है apoda एनिमल का 10 सेंटीमीटर से 1.5 मीटर्स के हो सकते हैं। ये एनिमल्स 10 सेंटीमीटर को भी आप देख सकते हैं। apoda में जितने apoda में तो बहुत सारे एनिमल आ जाएंगे ना, तो 10 मीटर के एनिमल भी पाए जाएंगे एक, और ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 मीटर के एनिमल आप देख पाएंगे एपोडाज में, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स है और कुछ इनके आप देख सकते हैं एग्जाम्पल्स।
और हाँ, जितने भी अपोडाज एनिमल होंगे इनके बॉडीज पे आपको स्केल का कवरिंग मिलेगा, प्रोटेक्टिव कवरिंग इसका बॉडी स्केल से ढका हुआ होता है, तो बोल सकते हैं अपोडाज में स्केल्स प्रेजेंट होते हैं।
पता है जूलॉजी जो है ना, जूलॉजी या बायोलॉजी बहुत ही आसान सब्जेक्ट है, लेकिन आसान उन लोगों के लिए जिनको प्रोनाउंसिएशन बहुत ही अच्छा है, क्योंकि कॉन्सेप्ट काफ़ी इजी होता है, लेकिन नाम थोड़ा सा लगता है कि क्या लिख दिया है, हम भी नहीं, हम तो आज तक नहीं समझ में आता है, हम गूगल देख करके पता करते हैं। तो इनके एग्जाम्पल याद रखना, इसको शायद हम लोग पढ़ेंगे यूरियोटिफुलुस, यूरियोटिफुलुस, ठीक है। और एक है इक्थियोथिफिस, ठीक है, इक्थियोथिफिश इनका एग्जाम्पल है। तो दोनों एग्जाम्पल में से कोई एक एग्जाम्पल याद रख लेना, ये वाला भी याद रख लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो apoda शायद खत्म होता है यहाँ पे। अब दूसरा हम लोग ऑर्डर देखते हैं, क्लास लिज Amphibia का दूसरा ऑर्डर देखते हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑर्डर है। इनमें देखिए टोटल 560 स्पेसीज पाई जाएगी। urodela ये इसका नाम है इस ऑर्डर का, urodela. urodela को हम लोग CHORDATA भी कहते हैं, ठीक है, दोनों नाम एक ही है। urodela के ऑल ओवर वर्ल्ड 560 स्पीसीज पाई जाएगी। और देखिए ये जो होते हैं जितने भी इनके अंतर्गत एनिमल्स पाए जाएंगे एम्फीबियंस, उनकी पूंछ होगी। टेल्ड एम्फीबियंस आर, आ, इस ग्रुप में इसको रखा गया, इस ऑर्डर में रखा गया। जितनी भी पूंछ वाले एम्फीबियंस है ना, इनको urodela में रखा गया है। और ऑल ओवर वर्ल्ड 560 स्पीसीज की मात्र 560 स्पीसीज ही पाई जाएगी। Salamanders have tails, salamanders are the best example of किसका, urodela का। तो सैलामेंडर्स हैव टेल्स, इनके पास टेल्स होती है सैलामेंडर्स जितने एनिमल्स होंगे, और बॉडी बहुत ही छोटी होती है, शॉर्ट बॉडीज, और इसमें चार लेग्स पाया जाएगा, लेकिन चारों जो लेग्स होगा ऑलमोस्ट इक्वल होगा, बराबर बराबर चार लेग्स पाई जाएंगी। एंड मॉइस्ट स्किन, इसकी जो स्किन होती है चिपचिपी होती है, आप जब बस छुएंगे इसको urodela को तो अगर आप डरपोक होंगे तो नहीं छू पाएंगे, लेकिन छू के देखना एक बार, मॉइस्ट स्किन होता है, चिपचिपा सा। ऑफन ब्राइटली कलर्ड, इनका कलर भी ब्राइट टाइप का होता है, ये नहीं कि डल डल, पूरा ब्राइट कलर बॉडी होता है। And have a great power of regeneration, ये रीजनरेशन का इनके अंदर बहुत ही बड़ी क्षमता होती है, बहुत ही यूनिक फीचर है urodela का। ये वाला फीचर आप, आपको ये पहले ऑर्डर में नहीं मिलेगा, नाइन थर्ड ऑर्डर में मिलेगा, बस सेकेंड ऑर्डर में रीजनरेशन का प्रोसेस का इनमें बहुत ही अच्छा फैसिलिटी है, जो कि इनको अलग बनाता है बाकी से, ठीक है। रीजनरेशन मतलब तो समझते होंगे, ये रीजनरेशन करने का मतलब आपका जो बॉडी है, अगर आपका बॉडी से कोई भी अंग टूट जाता है तो उससे एक नया बॉडी का निर्माण होना, सारे प्रोसेस को रीजनरेशन कहते हैं। तो इनके अंदर ना रीजनरेशन के बहुत बड़ी पावर होती है, इनके अंदर ग्रेट पावर, ठीक है। आगे देखते हैं, मोस्टली 4 टू 6 इंचेस लॉन्ग, जितने भी इनके अंदर एनिमल आएंगे वो ज़्यादातर 4 से 6 इंच के एनिमल्स ही पाए जाएंगे। बट चाइनीज जियांट सैलामेंडर, ये बहुत ही बड़ा नाम है, ये ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा नाम है। चाइनीज जियांट सैलामेंडर जो है ना urodela में है, urodela का एग्जाम्पल है, लेकिन ये 4 से 6 इंच का नहीं है। इसका जब लंबाई का बात करेंगे urodela में आएगा, और ये 5 फीट का जानवर है। चाइनीज जियांट सैलामेंडर 5 फीट का एक जानवर है, सोच सकते हैं आप लोग कितना फीट का है, 5 फीट का। लेकिन 90% ऑफ एनिमल्स जो urodela में आएंगे वो ओनली 4 से 6 इंच के होंगे, लेकिन एक्सेप्शंस में एक जानवर ऐसा भी है जो इसका सबका बाप है, 5 फीट का है भाई, सो लेंथ में, ठीक है। चाइनीज जियांट सैलामेंडर को हम लोग मेगालोबैक्टोरस भी बोलते हैं, मेगालोबैक्टरकुश, ठीक है। और भी एग्जांपल्स है urodela का, ये सारे एग्जांपल्स urodela के ही हैं। मड पप्पी और कॉन्गो इल, जिसको हम लोग मड पप्पी को हम लोग क्या बोलते हैं, नेक्टोरुस। सभी एग्जांपल्स को एक बार देख लेना आप, सैलामेंडेरा, प्रोट्यूस, शिरीन, सभी एग्जांपल्स को एक बार आप देख लेना, ठीक है, अच्छे से, जो आपको पसंद पड़े कोई 3-2 लिख लेना। तो ये हो गया urodela, urodela का भी आपने समझ लिया। अब लास्ट आता है वीडियो का लास्ट टॉपिक, लास्ट वाला जो है सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा ऑर्डर भी है, और ज़्यादातर जितने भी एनिमल्स पाए जाएंगे दुनिया में, सॉरी दुनिया में बोल दिया, एम्फीबियंस में जितने भी एनिमल्स पाए जाएंगे सब सबसे ज़्यादा इसमें है। देख सकते हो 5453, कितना भाई, 5453। आपने ये तो वीडियो के शुरू में कितना बताया मैंने, 6184 टोटल स्पीसीज है, उसमें से पूरा स्पीसीज में से 5400 तो सिर्फ यही है।
अनुरा, कंपैरिजन कर लो कितना बड़ा ये हो सकता है। ये सभी urodela में मात्र 560 था और जो आपका apoda था उसमें भी कम ही था, और ये अकेले 5553 है, तो सबसे ज़्यादा इसमें है। और इसको ध्यान से देखिएगा, देखिए फ्रॉग जितने भी हैं, मैंने शुरू में ही बोला था 90% of the amphibians are frogs and toads. जितने भी फ्रॉग्स एंड टोड्स हैं ये एनूरा में आएंगे। एनूरा का दूसरा नाम होता है सेलिनिटिया, सेलिनिटिया दूसरा नाम है। तो फ्रॉग्स एंड टोड्स जितने भी होंगे ये किसके एग्जाम्पल्स हैं, एनूरा के एग्जाम्पल्स हैं। और टोटल इसके ऑल ओवर वर्ल्ड 5453 स्पीसीज पाई जाएगी। और जितने भी ये 5453 स्पीसीज हैं सभी टेल लेस होंगे, पूंछ नहीं पाई जाएगी इनमें, ठीक है। टेल लेस एनिमल्स होते हैं, टेल लेस एम्फीबियंस होते हैं। And that have a large well developed eye. इनकी जो आई होती है छोटी छोटी नहीं होती है और स्किन में ढकी नहीं होती है। इनकी आई जो होती है बहुत बड़ी बड़ी होती है, बड़े ह्यूमन इतना बड़ा नहीं, लेकिन अपने स्पेसिस में एम्फीबियन में इनकी आई बड़ी होती है, ठीक है, बड़ी बड़ी होती है, लार्ज होती है और वेल डेवलप्ड आईज होती है, ठीक है। वेल डेवलप्ड आई के साथ साथ और भी चीज़ें इनमें पाई जाएगी। चार लेग्स इनके में, इनमें भी देखा जाता है, फ्रॉग में चार लेग्स देखा होगा आपने, ठीक है। और इनकी जो बॉडी होती है मोटी होती है, थिक बॉडी। फ्रॉग को उठाएंगे तो बॉडी इनका त्वचा आप देखेंगे थिक होगा, मोटी त्वची होगी, थिक बॉडीज इनका होता है। Four have long powerful hind legs. मैंने हिंड लेग्स और फोर लेग्स आपको समझाया था क्या होगा। तो सबसे पहले अब टेडपोल में हिंड लेग से ही बनता है, उसके बाद ही बाद दूसरा लेग आता है, दो। तो सबसे पहले दो लेग बनता है जो हिंड लेग कहलाता है। फ्रॉग जितने भी होंगे ना, जितने भी फ्रॉग्स होंगे उनमें पावरफुल हिंड लेग्स पाए जाएंगे। और ये पावरफुल हिंड लेग्स में इतनी क्षमता होती है, एबिलिटी होती है, तभी फ्रॉग वगैरह इधर से उधर जंप कर पाते हैं, पावरफुल हिंड लेग्स के कारण ही, ठीक है। That are well adapted for leaping. Leaping मतलब क्या होता है, इधर से उधर उछलना, तेजी से यहाँ से वहां जंप करना, लीपिंग। एंड स्विमिंग मतलब आप लोग भी जानते हैं पानी में स्विमिंग करता है कैसे, बैंक स्विमिंग करता है, तो वो, तो ये बस ये हिंड लेग इसका जितना पावरफुल है उसी से संभव हो पा रहा है। अगर नहीं होता इसका पावरफुल हिंड लेग्स वगैरह छोटा होता और वीक होता तो ऐसा ये नहीं कर पाता, उछल भी नहीं पाता, उछलता तो पैर वगैरह टूट जाता। तो स्ट्रांग होता है, पावरफुल होता है, ठीक है। देखिए, लेकिन एक ट्री फ्रॉग आपने देखा होगा जो पेड़ पे पाए जाते हैं, ठीक है, पेड़ पे ज़्यादातर रहते हैं, उछल के पेड़ पे चले जाते हैं। Tree frogs have a Suction pads on their fingers, उसके फिंगर्स पे सक्शन पैड्स पाए जाएंगे एंड टोज, जो कि इनको क्लाइंबिंग करने में हेल्प करती है। ट्री फ्रॉग्स को क्लाइंबिंग करने में suction pads and the finger and toes जो होता है ना, सारे के सारे क्लाइंब करने में, क्योंकि ट्रीज पे रहते हैं, ट्रीज पे चढ़ने के लिए क्लाइंबिंग आनी चाहिए, क्लाइंबिंग आने के लिए आपको ये सारी चीज़ें रहनी चाहिए, ठीक है। लेकिन आप ये भी जानते होंगे, ये जो एन्यूरा है, एन्यूरा में फ्रॉग्स के साथ टोड्स भी आते हैं। टोड्स कैसे क्लाइंब करते हैं, टोड्स का पैर कैसे होता है, जो जितने भी टोड्स होंगे, टोड के पास छोटे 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 पैर होते हैं, शॉर्टर लेग्स होता है, कंपेयर किया जाए फ्रॉग के साथ तो फ्रॉग से काफ़ी छोटा होता है। और टोड्स का जो पैर होता है वो अडेप्टेड होता है, जैसा पैर वैसा ये काम करेगा, इसका छोटा पैर होगा और बीक थोड़ा होता है तो एडॉप्टेड होता है, और ये होपिंग और वॉकिंग ही कर सकता है, फ्रॉग की तरह, फ्रॉग की तरह उछल नहीं सकता है, स्विमिंग नहीं कर सकता है। तो ये बस क्या कर सकता है, इनके अंदर ये फीचर पाई जाती है, होपिंग एंड वॉकिंग। होपिंग मतलब होता है, अ, कूदने की कोशिश बेचारा करता है, लेकिन फ्रॉग की तरह नहीं कूद पाता, छोटा पैर है ना, तो ये होपिंग मतलब एक टांग उठा के उछलना, पूरा प्रयास करता है उछलने का ये। और वॉकिंग मतलब तो जानते हैं चलता है, तो इसके अंदर बोल सकते हैं टोड्स के अंदर शॉर्ट लेग का डिसएडवांटेजेस है। टोड्स का जो स्किन होता है, टोड्स का स्किन जो होता है ड्राई होता है, सूखा सूखा लगेगा और वाटरी अपीयरेंस होगा, देखने में लगेगा वाटरी है लेकिन स्किन इसका पूरा ड्राई होता है। अब एग्जाम्पल से आप बात करते हैं, ऑर्डर नंबर थ्री एनूरा का एग्जाम्पल्स है, आप एग्जाम्पल जानते हैं, फ्रॉग जितने भी होते हैं सारे इसी के एग्जाम्पल होंगे, तो जितने भी फ्रॉग के नाम आपको याद हैं इसके एग्जाम्पल्स में डाल दीजिएगा। वैसे आपके स्क्रीन पे एग्जाम्पल्स दिख रहा होगा एनूरा का, ठीक है। ये सारे जो एग्जाम्पल्स हैं, रैना, आप जो कॉमन फ्रॉग देखते हैं उसको रैना बोलते हैं, कॉमन फ्रॉग होता है ये रैना। और एक है रैकोफोरस, बुफो, हाइला, आइल्थिस, ठीक है, जेनोपुश जिसको अफ्रीकन टोड बोलते हैं, अफ्रीकन टोड को क्या बोलते हैं, जेनोपुश, और पीपा, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं। तो आप एक दो फ्रॉग का लिख लो, एक टोड का लिख लो, बस काफी है यार ना। और आगे में चीजें, चीजें लिखी गई है वो हायर सेमेस्टर वालों के लिए है। यहाँ पर क्या है ना, आगे में चीजें लिखी गई है सम एम्फीबियंस, और ये एग्जाम्पल्स जो दिया था मैंने, जैसे कि ये देखिए, ये ही एक एग्जाम्पल है, इसी के बारे में फिर डिटेल से पढ़ना होता है हायर क्लासेस में, एग्जाम्पल्स को डिटेल से पढ़ना होता है, तो ये आपके काम का नहीं है, और ज़रूरत पड़ेगी तो बोलना, इन सभी पे वीडियो बना देंगे, ठीक है। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो यार अपना प्यार दिखाते रहें, लाइक, वीडियो अच्छा लगा हो तो सपोर्ट करें। आप भी देखते होंगे व्यूज़ कितना कम आ रहा है, तो आप लाइक सपोर्ट करेंगे तो हो सकता है ये चैनल ग्रो हो और लोगों की मदद हो पाए मेरे वीडियोस के माध्यम से। Thank you for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो में, पढ़ते रहिए ना आगे बढ़ते रहिए।